कि नमस्कार आप देख रहे हैं रिपब्लिक भारत का डिश्टर प्रेटफॉर्म और मैं हूँ आपके साथ विविक शुक लाइए जो मैप आप देख रहे हैं यह मैप है आयलेंड का आयलेंड देश एक सबसे बड़ी बात है कि भारत की आवादी तो दुनिया में सबसे जारा है लेकिन यहां पर आवादी बहुत कम हो रही है और दुनिया भर में ऐसे कई सारे लोग हैं जो घूमने के लिए जाते हैं उसमें से भारत के भी कई सारे लोग हैं जो विदेश में जाते हैं उनको शौक होता है कि कितनों का तो सपना होता है कि विदेश में जाएं गूमें देखें कि विदेश कैसा होता है तो यह खबर जो हम आपको बता रहे हैं उन लोगों के लिए जो विदेश में बसना साते हैं विदेश को देखना चाहते हैं दूसरे देश में जाकर आपको जाना है आयलेंड, आयलेंड में जाकर आप बसिए, वहाँ पर एक घर खरी दिए और वहाँ पर रहना शुरू कर दीजिए, आपको आयलेंड की सरकार 71 लाक रुपए देगी, इसके लिए कुछ नियम है, लेकिन उससे पहले आपको ये जाना जरूरी है, कि आकर ऐसा ह क्यों रहा है, क्यों आयलेंड वहाँ पर लोगों को बुला रहा है और ये ओफर दे रहा है, कि वो आएं यहाँ पर बसें, तो सरकार 71 लाक रुपए देगी, दरसल आयलेंड में ऐसे बहुत सारे छोटी छोटी जगे हैं, जहां पर लोगों की संक्या कम होती जा रही है, आ इसलिए एक स्कीम लॉंच की गई है, आयलेंड की सरकार के द्वारा, उस स्कीम का नाम है Our Living Ireland, तो ये स्कीम को कैसे आप इसका फाइदा उठा सकते हैं, हम आपको बताते हैं, दरसल इस स्कीम के तहट आपको वहाँ पर जाना होगा, एपलाई करना होगा, और कैसे एपलाई करेंगे नियम क्या है, वो हम आपको बता रहे थे हैं, इसके लिए आपको आयलेंड में बसने वाले नए लोगों को, यानि कि आप अगर जाना चाहते हैं, तो तीस जो वहाँ पर अप तटिये दीप हैं, या इसे और आसान सब्दों में हम अगर बताएं, तो तीस ऐसी भी पैसा आता है, तो पैसा आप इंवेस्ट करिए, वहाँ प्रॉपर्टी खरीदनी चाहिए, और प्रॉपर्टी ऐसी होनी चाहिए, जिसका निर्मान उननीस सो तेरानवे से पहले किया गया हो, तकरीबन तीस साल पहले, जिसका निर्मान हुआ हो, वो प्रॉपर्टी यहां पर आयलेंड लोगों को बसानी की कोशिश कर रहा है और फर यहीं से शुरू होता है एकतर लाख रुपे आपको उसी घर को जिस घर में आप रहेंगे जो तकरीबन 30 साल पुराना होगा जाइड जिवाते घर थोड़ा सा पुराना होगा तो वहाँ पर रेनोवेशन की जरुवत होगी मनम्मत की जरुवत होगी कर्श्ट्रक्शन भी हो सकता आप वो कुछ कराना पड़े तो वो 71 लाख रुपे इसलिए दिये जा रहे है ताकि आपको रहने में दिक्कत ना हो और चुकि वहाँ पर फ्री में आपको कर्श्ट्रक्शन के लिए या रेनोवेशन के लिए इतनी मौटी रकम दी जा रही है तो लोग इससे प्रवाबित हो सरकार के दोरा 81 लाख रुपे दिये जाएंगे उसका इस्तमाल उस खरीदी हुई प्रॉपर्टी की मेंटिनेंस में होना चाहिए ये एक बड़ी कंडिशन है मतलब हर घर का खुलिया सुधारने या इसे नए सरे से बनाने के लिए निरमान करने के लिए जो पैसों की जरूरत होगी जो कि आप खर्च करते अगर आपको वो प्रॉपर्टी खरीदनी होती और उसमें रहना होता वो खर्च सरकार उठाएगी और इस खर्च की मियाद है 81,000 रुपए यानि की तक्रीबन 80,000 यूरो एक जुलाई से इसके लिए एपलाई शुरू हो जाएंगे एक जुलाई से बच्चों के स्कूल के सर्शन खुलते हैं तो वहाँ पर भी आप देखे कि एक नई तरीके से लोगों को रहने के लिए एक कोशिश की जा दिये दरसल इसके पीछे एक बड़ी बजा है आयलेंड सरकार की ये मच्बूरी बन गई है कि लोगों को वहाँ पर बसाया जाए जहां पर वो जगए खाली हो चुकी है जिन 30 अप 30 है शेतरों के हम बात कर रहे हैं जगों के बात कर रहे हैं और इसलिए सरकार ने इस स्कीम को लाँच किया है अगर आप भी आयलेंड जाकर बसना चाते हैं उन दीपों पर रहना चाते हैं जो की खाली हो चुके हैं करीब करीब तो आपके लिए ये ओफर है आप जाएए एपलाई कीजिए और हो सकता है कि आप आयलेंड के निवासी हो जाए हाना कि देश को छोड़ कर जाना एक बड़ी बात होती है हर किसी के लिए आसाद नहीं होता लेकि बहुत सारे लोग हैं जो किसी दूसरे देश में जाना चाते है तो उनके लिए ये ओफर है तबसे बड़ी बात है ये मजबूरी सरकार की वहाँ पर इसलिए बन गई है क्योंकि ऐसे तमाम शेत्र हैं आयलेंड के उन तीस अब तठी है शेत्रों में दूपों में जहाँ पर लोगों के संख्या ना के बरावर हो गई है लोग आएंगे जाहिर सी बात है जब लोग आएंगे तो लोग बसेंगे भीड खटा होगी तो उसके बाद फिर वहाँ पर लोगों की रहने की सुविदायमी बढ़ाई जाएंगी सरकार के लिए काम कास करना भी आसान होगा जो पॉलिसीज होंगी वो भी लोगों को फाइदा पहुचाएंगी इसके लाबा एक जो शक्ती होती है जो भारत जिसे का जाता कि विश्वग्रू बन रहा है उसके पीछे भी एक सबसे बड़ी ताकत है कि भारत की जो चंसंक्या है वो दुनिया में सबसे जारा है और ये भारत की सबसे बड़ी ताकत है आयलेंड इस ताकत में सबसे कम है क्योंकि उसके दीफ खाली हो रहे है उसकी जगह खाली हो रही है अगर आपको वहाँ पर बसना होगा तो और जारा नियम को या फिर उनकी जो शर्ते हैं सरकार की उसको फॉलो करना पड़ेगा नमस्कार